ओम शांति। 1970 की अव्यक्त मुरली की श्रृंखला में ये मुरली है छः आठ उन्नीस सौ सत्तर सिक्स ऑफ़ अगस्त 1970 इस मुरली में बाबा बता रहे हैं बच्चों को, इसका शीर्षक है बंधन मुक्त आत्मा की निशानी। जो बंधन मुक्त आत्मा है उसकी क्या निशानी होगी? जो देह के बंधन, समय के बंधन, देह के पदार्थों के बंधन सबसे मुक्त है आत्मा, उसकी निशानियाँ क्या होंगी? अभी सांसारिक बंधनों में जो जकड़ी हैं और जो बंधन से मुक्त हो चुकी हैं, उसकी निशानियाँ बाबा हमें इस मुरली में बता रहे हैं। आज बाप दादा बच्चों से कहते हैं, अभी अव्यक्त स्थिति में स्थित होकर व्यक्त देह का आधार लेकर देख रहे हैं, ये अनुभव कर रहे हो। जैसे कोई स्थूल स्थान में प्रवेश करते हो, वैसे ही इस स्थूल देह में प्रवेश कर ये कार्य कर रहे हैं, ऐसा अनुभव होता है। बाबा कहते जैसे किसी स्थूल किसी जगह पर जाते हो, वैसे आपको लगता है कि ये जो स्थूल देह है, जो हमारा शरीर है, इसमें प्रवेश कर मैं आत्मा इस शरीर के द्वारा कार्य करा रही हूँ, मैं आत्मा इस आंखों के द्वारा देख रही हूँ, मैं ये आत्मा ही इस मुख द्वारा बोल रही हूँ, ऐसा आप महसूस करते हो, कार्य कर रहे हो, ऐसा अनुभव होता है। जब चाहें तब प्रवेश करें, जब चाहें तब फिर न्यारे हो जाएं, जब चाहें इस शरीर में प्रवेश करें, जब चाहे फिर न्यारे हो जाएं, ऐसा अनुभव करते हो। एक सेकंड में धारण करें, एक सेकंड में छोड़ें, ये अभ्यास है। बाबा बच्चों से पूछते हैं कि एक सेकंड में इस शरीर को धारण करें और एक सेकंड में छोड़ें, ये अभ्यास है। जैसे और स्थूल वस्तुओं को जब चाहो तब लो, जब चाहो छोड़ सकते हैं ना, वैसे ही इस देह के भान को जब चाहे तब छोड़ देही अभिमानी बन जाए। ये प्रैक्टिस इतनी सरल है जितनी कोई स्थूल वस्तु की सहज होती है। बाबा कहते हैं जैसे कि देह के भान को जब चाहे छोड़ देही अभिमानी बन जाए, तो ये प्रैक्टिस बहुत सरल है। लेकिन जैसे किसी जैसे कोई स्थूल वस्तु की सहज होती है, जैसे कोई स्थूल वस्तु होती है उसकी सहज होती है, जैसे आपने कोई कपड़ा पहना या आपने कुछ कड़ा पहना या आपने कुछ भी पहना तो उसको जब चाहे तब उतार देते हैं, जब चाहे तो उसको छोड़ देते हैं। तो ऐसी सहज बाबा कहते हैं इस तरह की स्थिति होती है, ऐसा बनाना है खुद को। रचिता जब चाहे रचना का आधार ले, जब चाहे तब रचना के आधार को छोड़ दे, ऐसे रचिता बने हो। बाबा कहते हैं रचिता, रचिता कौन? हम आत्मा। जब चाहे हम इस रचना का आधार लें, शरीर का आधार लें, जब चाहे रचना को आधार को छोड़ दे, ऐसे रचयिता बने हो। जब चाहे तब न्यारे, जब चाहे तब प्यारे बन जाएं, इतना बंधन मुक्त बने हो। बाबा आप बहुत अच्छे से बताते हैं, जब चाहे तब न्यारे, बंधन मुक्त, अपने ही बंधन से मुक्त बाबा कराने की यहाँ पर बात बच्चों से कहते हैं कि अपने ही शरीर के बंधन से मुक्त होना है। तो जब चाहे तब न्यारे, जब चाहे तब प्यारे बन जाए, इतना बंधन मुक्त बने हो। ये देह का बंधन है, देह अपने बंधन में बांधती है, अगर देह बंधन से मुक्त हो तो ये देह बंधन नहीं डालेगी। बाबा कहते हैं ये देह का बंधन है, ये आपके शरीर का बंधन है, ये बांधता है आपको। आपका जो आत्मिक स्थिति में आने में भी ये बांधता है, जो आप व्यक्त स्थिति अव्यक्त स्थिति में नहीं आ पाते हो, फरिश्ता रूप नहीं धारण कर पाते हो, उसका कारण क्या है? ये बंधन बांधता है हमें देह का। तो बाबा कहते हैं जब ये देह देह अपने बंधन में बांधती है, अगर देह बंधन से मुक्त हो तो ये देह बंधन नहीं डालेगी। लेकिन कर्तव्य का आधार समझ आधार को जब चाहे तब ले सकते हैं, ऐसी प्रैक्टिस चलती रहती है। बाबा कहते हैं कर्तव्य का आधार समझ आधार को जब चाहे तब ले सकते हैं, ऐसी प्रैक्टिस चलती रहती है। देह के भान को छोड़ने अथवा उनसे न्यारा होने में कितना समय लगता है? देह के भान को छोड़ने में बाबा कहते हैं जो देह का भान है, जो शरीर का भान है कि मैं देह हूँ, मैं ये शरीर हूँ, इसके भान को छोड़ने में, उसको न्यारा होने में कितना टाइम लग जाता है? अभी एक सेकंड लगता है, सदैव एक सेकंड लगता है या कितना लगता है? कभी कितना, कभी कैसी, कभी कैसी। इससे सिद्ध है कि अभी सर्व बंधनों से मुक्त नहीं हुए हो। बाबा कहते हैं इस देह के बंधन से मुक्त होने में कितना टाइम लगता है? कभी तो एक सेकंड में मुक्त हो गए, कभी एक मिनट भी लग जाता है, कभी दो मिनट भी लग जाते हैं, कभी को दस मिनट भी लग जाते हैं। इसका मतलब क्या है? इसका कारण बाबा समझा रहे हैं सहज कि अभी सारे बंधनों से मुक्त नहीं हुए हो, अभी सर्व बंधनों से मुक्त नहीं हुए हो। जितना बंधन मुक्त उतना ही योग युक्त होंगे, जितना बंधनों से मुक्त होंगे उतना ही योग युक्त होंगे, जितना योग युक्त होंगे उतना ही जीवन मुक्त में उच्च पद की प्राप्ति होती है। अगर बंधन मुक्त नहीं तो योग युक्त भी नहीं, उसको मास्टर सर्व शक्तिमान कहेंगे। अगर बंधन मुक्त नहीं तो योग युक्त भी नहीं, उसको मास्टर सर्वशक्तिमान कहेंगे। देह के संबंध और देह के पदार्थों से लगाव मिटाना सरल है। देह के संबंध और देह के पदार्थों से लगाव मिटाना सरल है, लेकिन देह के भान से मुक्त होना मेहनत की बात है। बाबा कहते हैं देह के बंधन, देह के संबंध और देह के पदार्थों से लगाव मिटाना सरल है। यानी कि जो आपके संबंधी हैं, देह के संबंध कौन से? आपके संबंधी हैं, माता है, पिता है, भाई है, बहन है, बच्चे हैं, इनसे तो लगाव मिटाना सरल है। बाबा कहते हैं देह के पदार्थ हैं, जैसे कि देह के पदार्थ हो गए आपके, आपका कोई सामान, जैसे आपका मोबाइल हो गया, जैसे आपके कपड़े हो गए, जैसे आपका कोई रूम हो गया, तो इन सबसे तो संबंध, बाबा कहते हैं संबंध मिटाना, इनसे लगाव मिटाना सरल है, लेकिन अपनी ही देह से मुक्त होने में बहुत टाइम लगता है। मेहनत की बात है, अपनी देह से मुक्त होने में मेहनत की बात है। अभी क्या बंधन रह गया है? यही देह के भान से मुक्त हो जाना, जब चाहे तब व्यक्त में आए, ऐसी प्रैक्टिस अभी जोर शोर से करनी है।
ऐसे ही समझे जैसे आप बाप आधार लेकर बोल रहे हैं, वैसे ही हम भी देह का आधार लेकर कर्म कर रहे हैं। इस न्यारेपन की अवस्था प्रमाण ही प्यारा बनना है। जितना इस न्यारेपन की प्रैक्टिस में आगे होंगे, उतना ही विश्व को प्यारा लगने में आगे होंगे। बाबा कहते हैं जितना इस न्यारेपन की प्रैक्टिस में आगे होंगे, उतना ही विश्व के प्यारा लगने में आगे होंगे। सर्व स्नेही बनने के लिए पहले न्यारा बनना है, पहले न्यारा बनना है, अपने इस देह से भी न्यारा बनना है, माना साक्षी बनना है आपको। सर्विस करते हुए, संकल्प करते हुए भी अपने को दूसरों की को भी महसूसता ऐसी आनी चाहिए कि न्यारा और अति प्यारा है। आप कोई भी संकल्प करते हुए या अपने को और दूसरे को भी ऐसी महसूसता होनी चाहिए, सर्विस कर रहे हैं माना, लेकिन ये इससे न्यारा और अति प्यारा है। जितना जो स्वयं न्यारा होगा उतना ही औरों को और बाप का प्यारा बना सकेंगे। न्यारा रहे माना साक्षी रहे, डिटैच्ड रह के काम करें। सर्विस भी कर रहे हैं तो मैं, मुझसे कौन सर्विस करा रहा है, क्या मेरी इतनी हिम्मत है कि मैं सर्विस खुद से कर सकूँ? सर्विस कराने की मैं तो सिर्फ निमित्त हूँ, कराने वाला तो सिर्फ कौन है, हमारा बाबा है, हमारा बाप दादा है। सर्विस की सफलता का स्वरूप क्या है? भिन्न भिन्न विचार सबके सब बताते हैं कि सर्विस की सफलता का स्वरूप ये है। सर्विस की सफलता का स्वरूप यही है कि सर्व आत्माओं को बाप के स्नेही और बाप के कर्तव्य में सहयोगी और पुरुषार्थ में उन आत्माओं को शक्ति रूप बनाना। सर्विस की सफलता का स्वरूप है कि सर्व आत्माओं को बाप के स्नेही, बाप के कर्तव्य के सहयोगी और पुरुषार्थ में उन आत्माओं को शक्ति स्वरूप बनाना। ये है सर्विस की सफलता का स्वरूप। जिन आत्माओं की सर्विस करो उन आत्माओं में ये तीनों क्वालिफिकेशन प्रत्यक्ष रूप में देखने में आए। बाबा कहते हैं जिन आत्माओं की में इसकी सर्विस करो उन आत्माओं में तीनों क्वालिफिकेशन प्रत्यक्ष रूप में देखने में आनी चाहिए। अगर तीनों में से कोई भी गुण की कमी है तो सर्विस की सफलता में कमी है। कर्तव्य में, बाप के कर्तव्य में सहयोगी, पुरुषार्थ में उन आत्माओं को शक्ति रूप बनाना है आपको। तो बाबा कहते हैं इन तीनों बातों में से कोई भी कमी होगी तो माना सर्विस की सफलता की भी कमी है। मुख्य एक बात ध्यान में रखने में कर्म धारण करने वाली कौन सी है? बाबा कहते हैं एक बात ध्यान में रखने और कर्म में धारण करने वाली कौन सी ऐसी बात है जिससे सफलता के स्वरूप को प्रैक्टिकल में ला सकते हो? मैं कौन सी बात है? बहुत सहज है। मुश्किल बात को ध्यान देकर धारण करते हैं और सहज बात को छोड़ देने से सहज की धारणा देर से होती है। ये मालूम है, समझा जाता है ये तो कोई बड़ी बात नहीं, हो जाएगी। फिर होता क्या है, हो जाएगी हो जाएगी करते करते ध्यान से निकल जाती है।
इसीलिए धारणा रूप में भी नहीं होते। तो वह कौन सी एक बात है, अगर उस बात को धारण कर लें तो सफलता स्वरूप बन सकते हैं। अब बाबा कहते हैं ऐसी कौन सी धारणा है, कौन सी बात ध्यान रखनी है जिसको आप प्रैक्टिकल में लाएं तो सफलता सहज ही हो जाएगी। वो बात है साक्षीपन की दृष्टि। साक्षीपन माना हाँ ये बात ठीक है, आज बाप दादा भी साक्षी अवस्था की राखी बांधने के लिए आए हैं। साक्षी माना न्यारा, न्यारा रहे माना डिटैच्ड। साक्षी माना कोई भी कर्म किया फिर डिटैच्ड हो गए, उसके रिजल्ट में अगर अच्छा आया तो बहुत खुश, नहीं अच्छा आया तो फिर बहुत उदास। तो आपको साक्षी रहना है। आपने कर्म किया, आपने बाबा की श्रीमत मानी, फिर साक्षी भाव से उसको देखिए, जो भी होता है साक्षी बन के देखना है उसको, माना न्यारे होके देखना है। अगर ये साक्षीपन की राखी सदैव बंधी हुई, बाबा भी आज साक्षी बन की राखी बांधने आए हैं, तो बाबा कहते हैं साक्षीपन की राखी सदैव बंधी हुई तो सर्विस की सफलता बहुत जल्दी मिलेगी। अभी जिस कर्तव्य में मास लगता है, माना एक महीना लग जाता है, उस कर्तव्य में एक घंटा भी नहीं लगेगा। ये साक्षीपन की राखी बांधनी है। औरों को तो प्योरिटी की राखी बांधते हो, बाबा कहते हैं औरों को पवित्रता की राखी बांधते हो, लेकिन बाप दादा आज साक्षीपन की राखी बांध रहे हैं। बाबा हम बच्चों को साक्षीपन की राखी बांध रहे हैं। जितना साक्षी रहेंगे उतना साक्षात्कार मूर्त और साक्षात मूर्त बनेंगे। साक्षी कम कम होने के कारण साक्षात और साक्षात मूर्त भी कम बने हैं। इसीलिए अभ्यास करो, साक्षी रहो, न्यारे रहो। कौन सा अभ्यास? अभी अभी आधार लिया, अभी अभी न्यारे हो गए। अभी अभी इस शरीर का आधार लिया, ये सिर्फ आधार है शरीर। हमें क्या करना है, इससे कर्म कराना है बाबा की श्रीमत, क्योंकि बिना शरीर के तो हम कर नहीं सकते, बिना देह के कर नहीं सकते। आत्मा अकेले नहीं कर सकती कुछ भी, उसको भी शरीर का आधार लेना पड़ता है। तो हमने इस शरीर को आधार लिया है, हमने इस शरीर को यूज़ किया है, किसके लिए? बाबा की श्रीमत के लिए, आ, आगे सर्विस करने के लिए। तो बाबा कहते हैं अभी अभी आधार लिया, अभी अभी शरीर से न्यारे हो गए। यह अभ्यास बढ़ाना है, अर्थात संपूर्णता और समय को समीप लाना है। तो अब क्या प्रयत्न करना है, अब क्या प्रयास करना है? समय और संपूर्णता को समीप लाओ। और एक बात विशेष ध्यान में रखनी है, अपने रिकॉर्ड को ठीक रखने के लिए सर्व को रिकॉर्ड दो। बाबा कहते हैं एक बात और ध्यान रखनी है, अपना रिकॉर्ड ठीक करने के लिए सर्व को रिकॉर्ड दो, रिगार्ड दो। रिगार्ड माना आदर दो, सबको रिस्पेक्ट दो, सबकी भावनाओं को रिगार्ड दो। जितना जो सर्व को आदर देता है, रिगार्ड देता है, उतना ही अपना रिकॉर्ड ठीक रख सकता है, उतना ही आपका भी रिकॉर्ड अच्छा रहेगा। दूसरे को रिगार्ड रखना अपना रिकॉर्ड बनाना है। अगर रिगार्ड कम देते हैं तो अपना रिकॉर्ड में भी कमी आ जाती है। इसीलिए इस बात की आवश्यकता है, समझा? जैसे यज्ञ के मददगार बनना ही मदद लेना है।
वैसे रिकॉर्ड देना ही रिकॉर्ड लेना है। जैसे आप यज्ञ के मददगार बनते हो, ये बाबा ने जो यज्ञ रचा है ज्ञान यज्ञ, इसमें आप मददगार बनते हो, सर्विस करते हो, वैसे ही बाबा ने कहा यज्ञ के मददगार बनना ही मदद लेना है। माना बाबा से भी आपको उतनी मदद मिलती है जितना जितना आप सर्विस करते हो। वैसे रिकॉर्ड देना, रिगार्ड देना माना रिगार्ड लेना है। देते हैं लेने के लिए, एक बार देना अनेक बार लेने के हकदार बन जाते हैं। जैसे कहते हैं छोटों को प्यार और बड़ों का रिगार्ड, लेकिन सभी को बड़ा समझ रिगार्ड देना है। बाबा कहते हैं, क्या कहते हैं, छोटों को प्यार देना है, बड़ों की रिस्पेक्ट करनी है, बड़ों को आदर देना है, रिगार्ड देना है, लेकिन सभी को बड़ा समझ रिगार्ड देना है। यहाँ छोटों को भी आपको रिगार्ड देना है। यही सर्व के स्नेह के प्राप्ति करने का साधन है। ये बात भी विशेष ध्यान देने योग्य है। हर बात में पहले आप ये वृत्ति, दृष्टि और वाणी तथा कर्म में लानी चाहिए। हर बात में पहले आप ये वृत्ति, दृष्टि और वाणी कर्म में लानी चाहिए। जितना पहले आप कहेंगे उतना ही विश्व के बाप समान बन सकेंगे। हर बात में पहले आप। देखिए ब्रह्मा बाबा ने कितना अच्छा, ब्रह्मा बाबा ने शुरू शुरू में क्या किया था, खुद तो बाबा सर्विस करते थे, लेकिन अपनों से भी आगे बाबा ने खुद से भी आगे बच्चों को रखा हमेशा। हर जगह बाबा नहीं जाते थे, बाबा सर्विस के लिए ज़्यादातर अपने से आगे बच्चों को रखते थे। तो बाबा ने फिर कितना बाबा नंबर वन बना। तो बाबा कहते हैं पहले आपकी बात रखनी है, जितना पहले आप कहेंगे उतना विश्व के बाप समान बन सकेंगे। विश्व के बाप समान का अर्थ क्या है? एक तो विश्व के बाप समान बनना, दूसरा जब विश्व राजन बनेंगे तो विश्व का बाप ही कहलाएंगे ना। बाबा ने कहा जब विश्व, विश्व पे राज करेंगे, विश्व राजन बनेंगे तो विश्व का बाप कहलाएंगे ना, विश्व का पिता कहलाएंगे। विश्व के राजन विश्व के बाप है ना, तो विश्व के बाप भी बनेंगे, विश्व के बाप के समान भी बनेंगे। किससे? पहले आप करने से। किस चीज़ से बनेंगे? पहले आप करने से, पहले आप, पहले आप। समझा? निर्माण बनने से प्रत्यक्ष प्रमाण बन सकेंगे, निर्माण बनने से विश्व का निर्माण कर सकेंगे। माना बाबा के निर्माण बनना है, माना निर्माण बनना है, माना पहले आप निर्माण अर्थात पहले आप सबको सहयोग देने वाला, सर्व के स्नेही वो क्या कहते हैं, निर्माण। तो बाबा क्या निर्माण बनने से प्रत्यक्ष प्रमाण बन सकेंगे, निर्माण बनने से विश्व का निर्माण कर सकेंगे। समझा? ऐसी स्थिति को धारण करने के लिए साक्षीपन की राखी बांधनी है। जब पहले से ही साक्षीपन की राखी बांध के जाएंगे तो राखी की सर्विस सफलतापूर्वक होगी। तो पहले से ही साक्षीपन की राखी बांधेंगे, जाएंगे तो राखी की सर्विस सफलतापूर्वक होगी। अच्छा, पार्टियों से मुलाकात, सम्मेलन कर रहे हो। अब बाबा यहाँ पे पार्टियों से मुलाकात कर रहे हैं। बाबा बच्चों से कहते हैं सम्मेलन कर रहे हो। सम्मेलन अर्थात कॉन्फ्रेंस। तो सम्मेलन का अर्थ क्या है? सर्व आत्माओं का मिलन। बाबा कहते हैं सम्मेलन का अर्थ अर्थात सर्व आत्माओं का मिलन। सर्व आत्माओं का मिलन किससे कराएंगे? किससे कराएंगे सर्व आत्माओं का मिलन? बाप से, परमात्मा से। आजकल समय कौन सा है? संपूर्णता का समय समीप आने का है, तो वर्तमान समय के प्रमाण निश्चित हुई पड़ी है। जैसे कल्प पहले भी पुरुषार्थ निमित्त मात्र कराया था, ऐसे ही नहीं कि पुरुषार्थ आज और प्राप्ति कब हो जाएगी, नहीं, अभी अभी पुरुषार्थ, अभी अभी प्राप्ति, अभी अभी पुरुषार्थ, अभी अभी प्राप्ति, ऐसा पुरुषार्थ है। जब समय प्राप्ति स्वरूप बनेंगे तब अनेक आत्माओं को प्राप्ति करा सकेंगे। बाबा ने कहा जब स्वयं प्राप्ति स्वरूप बनेंगे, जब आप अभी अभी पुरुषार्थ, अभी अभी प्राप्ति, तो आप बाबा कहते हैं अभी आपने पुरुषार्थ किया, अभी आपको उसका रिजल्ट मिला। अब जब आप प्राप्ति स्वरूप खुद बनेंगे तभी तो औरों को बना पाएंगे। अगर स्वयं प्राप्ति स्वरूप नहीं होंगे तो अन्य को कैसे प्राप्ति स्वरूप बना पाएंगे? अब नहीं कराएंगे तो कब कराएंगे? सुनाया था ना कि कब शब्द भी खत्म, हर बात में अब हो जाना चाहिए। बाबा ने कहा कब शब्द नहीं कि ये कब कर लेंगे, बाद में कर लेंगे, तो ये शब्द हटाना है। इतना परिवर्तन वाणी कर्म और संकल्प में लाना है। संकल्प में भी ये ना आए कि कब कर लेंगे, ये कब हो जाएगा, नहीं, अब से हो जाएगा। ऐसा परिवर्तन करना है तब सर्विस की सफलता है। अगर स्वयं में ही कब होगा तो आपकी प्रजा भी कहेगी अच्छा तो बहुत लगा, कब कर लेंगे या कब हो जाएगा। बाबा ने कहा जब आप स्वयं ही ऐसे कहेंगे बाद में हम कर लेंगे तो आपकी प्रजा क्या कहेगी, अभी तो बहुत समय पड़ा है, बाद में कर लेंगे, कब कर लेंगे, कब हो जाएगा। कब पर छोड़ने वाले पिछली प्रजा के होते हैं, तो अब नज़दीक की प्रजा बनानी है। नज़दीक की प्रजा बनाने के लिए नाजुकपना छोड़ना होगा। बाबा ने कहा नज़दीक की प्रजा बनानी है, नज़दीक की प्रजा बनाने के लिए माना पास की प्रजा बनाने के लिए नाजुकपना छोड़ना होगा। नाजों से चलना छोड़ राजों से चलना है। नाजुकपना अभी नहीं कर पाएंगे, आज तबीयत ठीक नहीं है, आज ऐसा है, आज वैसा है, परिस्थितियों का इतना ज़्यादा विवरण दे देते हैं, इतनी परिस्थितियाँ बता देते हैं कि बाबा आज सर्विस कैसे करें, हम तो यहाँ फंस गए। तो ये परिस्थितियाँ तो जब तक हैं आप तब तक लगी रहेंगी, लेकिन ये संगम तो फिर लौट के नहीं आना है वापस। आप इसी संगम में, इसी में 21 जन्मों की प्राप्ति कर रहे हैं। सोचिए, लौकिक में लोग क्या करते हैं, इस जन्म के लिए जोड़ के रखते हैं बैंक में। बैंक में पैसा जोड़ के रखा, कहीं कुछ दिक्कत हो गई तो फिर हमें वो पैसा हमारे काम आ जाएगा। जोड़ते हैं ना हर परिस्थिति के लिए। तो आप क्या कर रहे हो, इस एक जन्म में 21 जन्मों का बैंक बैलेंस जमा कर रहे हो। तो फिर कब कब करने से क्या होगा? तो ना, बाबा ने कहा नाजों से नहीं राजों से चलना है। अलबेलापन नाजुकान होता है, जितना जितना राजयुक्त होंगे उतना नाजुकपन छूटता जाएगा। रूहानियत का एक रूप सदैव रहता है, रूप बदलने की बजाय ये शरीर का भान छोड़ना है, इस प्रैक्टिस में रहना है। शरीर छोड़ने का अभ्यास होगा तो रूप बदलना छूट जाएगा। पढ़ाई में भी रेगुलर होना मुख्य बात होती है, वह भी सिर्फ अपने में नहीं, आने में नहीं, लेकिन हर बात में रेगुलर। बाबा ने कहा हर बात में रेगुलर होना है, पढ़ाई में रेगुलर होना है, माना रोज़ पढ़ाई पढ़नी है, मुरली रोज़ पढ़नी है, उसका ज्ञान मनन चिंतन करना है बार बार। जितना रेगुलर उतना ही रूलर बनेंगे। तो क्या करना पड़े, सभी बातों में रेगुलर। अमृत बेले उठने से लेके हर कर्म, हर संकल्प, हर बाड़ी में रेगुलर, हर बाड़ी में रेगुलर बनना है, एक्यूरेट बनना है। एक भी बोल ऐसा ना निकले जो व्यर्थ हो। इस दुनिया के जो बड़े आदमी हैं वह लोग जब स्पीच करते हैं तो उनके बोलने के शब्द भी फिक्स किए जाते हैं। बाबा कहते हैं कि आपका एक भी शब्द माना ऐसा ना निकले जो व्यर्थ हो, फालतू का हो। तो इस दुनिया में आप देखते हैं जो बड़े बड़े आदमी हैं वो जब स्पीच करते हैं तो उनके शब्द फिक्स किए जाते हैं कि आपको इन इन बातों पे, इस इस टॉपिक पे स्पीच करनी है। तो आप भी बाबा हम बच्चों से कहते हैं आप तो उनसे भी बड़े हो, आप बड़े से बड़े आदमी हो ना, तो आपके बोल भी फिक्स होने चाहिए, माया की मिक्स ना हो। आपके बोल भी फिक्स होने चाहिए, माया की मिक्स ना हो। ऐसे रेगुलर बनने वालों की सर्विस सफल हुई पड़ी है। सम्मेलन का हर कार्य करते भी ये कभी नहीं भूलना है, हम विश्व के आगे साक्षात्कार मूर्त हैं। साक्षात्कार मूर्त बनने से आपके द्वारा बाप दादा का साक्षात्कार स्वयं ही होगा। साक्षात्कार मूर्त बनने से आपके द्वारा बाप दादा का साक्षात्कार स्वयं ही होगा। वह तब कर सकेंगे जब स्वयं को ज्ञान योग का प्रत्यक्ष प्रमाण बनाएंगे। बाबा ने कहा साक्षात्कार जब मूर्त आप बनेंगे तो आपके द्वारा बाप दादा का साक्षात्कार स्वयं ही होगा, स्वतः ही होगा। तब आप कर सकेंगे जब स्वयं को ज्ञान योग का प्रत्यक्ष प्रमाण बनाएंगे। माना आप अपने आप को भी ज्ञान, बाबा का जो ज्ञान है श्रीमत है उसको और योग से प्रत्यक्ष प्रमाण बनाएंगे, तब साक्षात्कार मूर्त बन पाएंगे। जितना स्वयं को प्रत्यक्ष प्रमाण बनाएंगे उतना बाप को प्रत्यक्ष कर सकेंगे। जितना स्वयं को प्रत्यक्ष प्रमाण बनाएंगे उतना बाबा को भी प्रत्यक्ष कर सकेंगे। अच्छा, ये थी हमारे मीठे मीठे प्यारे प्यारे बाबा की बहुत सुंदर मुरली 6-8-1970 की। एक बार फिर से पॉइंट्स रिवाइज करेंगे।
बाबा आज बंधन से मुक्त होना बता रहे हैं। बाबा कहते हैं बंधन से मुक्त कैसे होंगे? पहले अपने आप को न्यारा करना है हर चीज़ से, हर सर सर्विस से, कर्म से, सब चीज़ से न्यारा। और सबसे पहले न्यारा किससे होना है? जो ये आधार लिया है, जो इस देह का ये जो आधार लिया है, इसको ये समझना है कि हमने ये देह रेंट पे लिया है। अब रेंट का, रेंट पे रहने वाला कभी ये सोचता है कि ये हमारा घर है? नहीं सोचता है। तो वैसे ही आपको सोचना है कि इसको हमने सिर्फ रेंट पे लिया हुआ है, हमने किराए पे लिया हुआ है, आधार लिया हुआ है। इससे हमें क्या करना है? कर्म करना है। इसके माध्यम से हमें कर्म करना है कैसा? जो श्रीमत हमें बाबा ने बताई वो कर्म करना है। तो इस देह से न्यारा होना है। बाबा कहते हैं सब बंधनों से तो तुम न्यारे हो जाते हो, सब बंधनों से तो न्यारे हो जाते हो, लेकिन मात्र अपने देह से न्यारे नहीं हो पाते हो, अपने देह के बाहर में रहते हो। फिर बाबा कहते हैं बच्चों से कि अब ये बताओ कि आपको इस देह से न्यारा होने में, अव्यक्त स्थिति आने में या आत्मिक स्थिति आने में कितना समय लगता है? एक सेकंड लगता है, दो मिनट लगता है, दस मिनट, आधा घंटा। तो बाबा कहते हैं अगर टाइम लग जाता है तो उसका मतलब अभी सब बंधनों से मुक्त नहीं हुए हो, किसी न किसी बंधन पे फंसे हुए हो। तो बाबा कहते हैं सभी बंधनों से मुक्त होना है। और सबसे महत्वपूर्ण पहले अपने देह के बंधन से सबसे ज़्यादा प्रयास क्या करना है? पहले बाबा कहते हैं आसानी से सब बंधनों से मुक्त हो जाते हो, देह के बंधनों से, अपने जो फैमिली है उससे भी डिटैच्ड हो जाते हो, कोई सामान है उससे भी डिटैच्ड हो जाते हो, बंधन से मुक्त हो जाते हो, लेकिन अपने ही बंधन से मुक्त नहीं हो पाते हो, अपने ही देह के भान में रहते हो। तो पहले क्या प्रैक्टिस करनी है? न्यारेपन की, अपने देह से के बंधन से मुक्त होने की। दूसरी बात बाबा ने कहा इसमें आप अगर कोई सर्विस कर रहे हो तो सफलता कैसे मिलेगी? उसमें आपकी स्थिति जब साक्षीपन की हो, तो बाबा कहते हैं आज साक्षीपन की राखी बांधने में आया हूँ। साक्षीपन की माना डिटैचपन की, कोई कर्म किया, साक्षीपन माना बालक सो मालिकपन। तो बाबा ने कहा मालिकपन और बालकपन, बाबा ने परिभाषा स्पष्ट की थी कि मालिकपन अर्थात अपनी राय दी और फिर बालक बन के माना बैठ गए। आप सुना कि सबकी राय क्या है। तो जितना जितना ये बालकपन और मालिकपन का गुण, ये साक्षीपन का गुण आपके अंदर आएगा, उतना उतना आपको सर्विस में सफलता मिलेगी। तो बाबा ने कहा अभी अभी आधार, अब अभी आपको यही ध्यान रखना है, अभी अभी आधार लिया, अभी अभी न्यारे हो गए। दूसरा बाबा ने बात बताई कि आपको सबका रिकॉर्ड देना है। अगर आपको अपना रिकॉर्ड ठीक रखना है, माना आपका डेटा ठीक रखना है, अपना रिकॉर्ड माना आपका क्या डेटा है, बैलेंस शीट बाबा रखते हैं अपने पास। बाबा लाभ हानि की बैलेंस शीट रखते हैं कि कितना आपको क्या रिकॉर्ड है आपका, कितना आपने प्रॉफिट कमाया और कितना लॉस कमाया। तो ये बैलेंस शीट बड़े से बड़ा बाप हम सब बच्चों की रखता है। तो बाबा कहते हैं जितना आप दूसरों को रिकॉर्ड देंगे उतना ही उतना आपका रिकॉर्ड बढ़ेगा, माना रिकॉर्ड अच्छा होगा।
तो बाबा ने कहा रिकॉर्ड रिगार्ड देना ही रिकॉर्ड बनाना है। अब ऐसा नहीं रिकॉर्ड सिर्फ हमें रिगार्ड देना है बड़ों को, रिगार्ड माना रिस्पेक्ट देनी है कि हम बड़ों को रिस्पेक्ट दे रहे हैं, छोटों को मारे पीटे जा रहे हैं। नहीं, हमें छोटों को भी रिगार्ड देना है, छोटों की भावनाओं को समझ के उनको रिगार्ड देना है। तब हम आपको बाबा कह रहे हैं पहले आप, आपके सबसे बड़ी मददगार लेना। बाबा कहते हैं यज्ञ के जो आप हेल्प कर सकेंगे, माना बाबा की सर्विस में जो मददगार बनेंगे उसके उस वो भी आधार क्या है, मदद लेना। लेकिन उसके लिए आपको क्या करना है, बाबा ने कहा अच्छा रिकॉर्ड बनाने के लिए आप पहले आपकी वाली बात याद रखना। जैसे ब्रह्मा बाबा ने कभी ये नहीं सोचा कि अगर मेरा ये बच्चा सर्विस बहुत अच्छी करेगा या दादियों ने सर्विस बहुत अच्छी की तो वो फिर तो ऐसा हो जाएगा कि पता लगा वो बा, बाबा के अंदर से कभी नहीं आया कि आ, उन्होंने सर्विस अच्छी करी तो मैं पीछे ना रह जाऊं। बाबा ने सब बच्चों को आगे बढ़ाया, आपने सब दादियों को आगे बढ़ाया, जितने भी कुमार कुमारियाँ थे ब्रह्मा बाबा के साथ सबको बाबा ने आगे बढ़ाया, साक्षीपन से बढ़ाया। बाबा ने कहा पहले आप, बाबा ने सर्विस के लिए भेजा उनको दूर दूर तक। तो बाबा ने कहा उतना ही विश्व के बाप समान बन जाएंगे, जितना आप कहेंगे पहले आप उतना ही विश्व के बाप समान बन जाएंगे। विश्व के बाप बना जैसे विश्व के जब राजन बनेंगे तो विश्व के बाप बन जाएंगे। बाद में लास्ट में बाबा कहते हैं कि अब ये नाजुकपना छोड़ना है। नाजुकपना नाजों से नहीं, अब राजों से चलना है कि बाबा हम करना चाहते थे कर नहीं पाए, ऐसी परिस्थिति आ गई, या अभी मौसम ही ऐसा है तो अब हम कैसे सर्विस करें, बाबा बहुत सर्दी है, बाबा बहुत गर्मी है, बहुत नए नए एक्सक्यूजेस, नए नए बहाने बच्चे बनाते। तो बाबा ने कहा नाजों से नहीं राजों से चलना है। अब ये नाजुक पने का संस्कार छोड़ देना है। ये नहीं कि अब अब करना है, कब कब करते करते तो निकल जाएगा टाइम संगम का, परिस्थितियां तो ख़त्म होने वाली है नहीं जीवन की, तो पुरुषार्थ तो हमें इसी टाइम करना है। तो बाबा ने कहा पहले पहले आप पहले आपकी बात ध्यान रखनी है, दूसरा अब अब नहीं तो कब नहीं। तो बाबा ने कहा कब शब्द हटा देना है, अब लगाना है शब्द। नाजों से नहीं राजों से चलना है, जितना राजयुक्त होंगे उतना नाजुकपना छूटता जाएगा। लास्ट में बाबा बच्चों से कहते हैं कि अब आपको रेगुलर बनना है। रेगुलर जैसे अमृत बेला आज किया कल नहीं किया, मुरली आज पढ़ी कल नहीं की, आज अच्छा पुरुषार्थ किया कल हो गया। तो बाबा ने कहा रेगुलर बनना है, अमृत बेला से उठने से लेकर हर संकल्प में हर बाड़ी में रेगुलर बनना है। कोई भी ऐसा बोल ना निकले जो व्यर्थ हो। बाबा कहते हैं जो लौकिक में बड़े आदमी होते हैं तो उनकी स्पीच जब करते हैं तो उनके शब्द भी फिक्स किए जाते हैं। तो आप भी बड़े से बड़े आदमी हो तो आपके शब्द भी फिक्स होने चाहिए, उसमें माया की मिक्स ना हो, तभी आप बाबा को प्रत्यक्ष कर सकेंगे।
ये थे हमारे प्यारे प्यारे मीठे मीठे बाबा की 6-8-1970 की मुरली। आप सभी बाबा के बच्चों को बाबा की तरफ से याद प्यार और नमस्ते। हमारे मीठे मीठे प्यारे प्यारे बाप दादा को हम सभी बच्चों की तरफ से याद प्यार और नमस्ते। ओम शांति, ओम शांति, ओम शांति।